आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले बुलेटिन के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री ने कहा, प्रदेश में जनजातीय समुदायों में समरसता बढ़ाएगा पेसा एक्ट। राजधानी में किया जनजातीय कौशल विकास केन्द्र का उद्घाटन। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 25 दिसंबर को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में नागरिकों से अपने विचार साझा करेंगे। खंडवा में मनाई गई महाकवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती और खजुराहो में संपन्न हुए अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सांसद वीडी शर्मा ने बताया, खजुराहो में होगी 23 से 25 फरवरी तक जी ट्वेंटी देशों की बैठक। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि वनवासी कल्याण परिषद और आश्रम जनजातियों के लिए अद्भुत कार्य कर रहे हैं। मुख्यमंत्री कल राजधानी भोपाल में वनवासी कल्याण परिषद MP नगर स्थित शैक्षणिक और बहुउद्देशीय कौशल विकास केन्द्र के भवन का लोकार्पण कर रहे थे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने परिसर में टंट्या मामा की मूर्ति का अनावरण भी किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में सामाजिक समरसता के साथ पेसा एक्ट लागू कर दिया गया है। प्रदेश में सभी जनजातीय नायकों की प्रतिमाएँ लगाई जा रही हैं। धर्मांतरण को लेकर षड्यंत्र नहीं चलने दिया जाएगा और जनजातीय वर्ग की जमीन षड्यंत्र पूर्वक हड़पने नहीं दी जाएगी। पेसा एक्ट लागू कर जनजातीय समाज को जमीन के साथ जंगल की उपज के लिए अधिकार दिया गया है। मजदूरी के लिए कोई बाहर ले जाएगा तो ग्राम सभा को सूचना देनी होगी। इस अवसर पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर कार्यवाहक दत्तात्रेय होसबोले ने कहा कि देश की संस्कृति के विकास में जनजातीय समुदाय का अमूल्य योगदान है। कृषि यंत्र, स्वास्थ्य का ज्ञान जनजातियों में भरपूर है। वनवासी कल्याण आश्रम के महामंत्री योगेश बापट ने बताया कि वनवासी कल्याण परिषद सत्तर वर्षों से कार्य कर रही है। इंडियन ऑयल के महाप्रबंधक शशि चौधरी ने कहा कि कंपनी प्रदेश में विकास के कई कार्य कर रही है। राष्ट्रीय जनजाति आयोग के अध्यक्ष हर्ष चौहान ने कहा कि वनवासी कल्याण आश्रम में आवश्यकता के अनुरूप स्वरोजगार और कौशल का प्रशिक्षण मिलेगा। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस महीने की 25 तारीख को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। ये इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की छियानवेवीं कड़ी होगी। प्रधानमंत्री ने लोगों से इस कार्यक्रम में शामिल किए जाने वाले विषयों के बारे में अपने सुझाव देने को कहा है। नमो ऐप या माई जीओवी ओपन फोरम पर विचार भेजे जा सकते हैं। टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य पर डायल करके हिंदी या अंग्रेजी में संदेश रिकॉर्ड कराए जा सकते हैं। फोन लाइन इस महीने की तेईस तारीख तक खुली रहेंगी। एक नौ दो दो पर मिस्ड कॉल देकर एसएमएस से मिले लिंक से सीधे सुझाव प्रधानमंत्री तक भेजे जा सकते हैं।
स्वच्छता के मामले में देश में लगातार छह बार अव्वल रहे इंदौर ने आठ से दस जनवरी तक यहां होने वाले प्रवासी भारतीय सम्मेलन और वैश्विक निवेशक सम्मेलन को कचरा मुक्त आयोजन के रूप में मनाने का संकल्प लिया है। नगर निगम आयुक्त प्रतिभा पाल ने बताया कि अतिथियों को बार बार उपयोग करने योग्य पानी की बोतलें दी जाएंगी। इसके लिए योजना स्थल पर ही पेयजल मशीनें लगाई जाएंगी। वहीं प्लास्टिक की बोतलों को नष्ट करने वाले संयंत्र भी कार्यक्रम स्थल पर लगाए जाएंगे। आयोजन के प्रचार प्रसार में उपयोग किए जाने वाले प्लास्टिक फ्लैक्स को बाद में सड़क निर्माण के लिए उपयोग में लाने की कार्य योजना बनाई गई है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इंदौर जिले के महू में देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम पैदल सेना संग्रहालय बनाया गया है। इसे आगामी 16 दिसंबर विजय दिवस के आमजन से आमजन के लिए खोल दिया जाएगा। इस म्यूजियम में पैदल सेना के शौर्य और बलिदान का इतिहास स्टैचू, म्यूरल्स और तस्वीरों के माध्यम से प्रदर्शित किया गया है। इन्फेंट्री रिसर्च सेंटर और म्यूजियम के नाम से तैयार इस संग्रहालय में पैदल सेना के वर्ष सत्रह से 2020 तक के इतिहास को जीवंत किया गया है। इसमें वर्ष सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी युद्ध, अठारह सौ सत्तानवे के सरगढ़ी युद्ध, बक्सर युद्ध, भारत पाकिस्तान के उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर जैसे ऐतिहासिक महत्व के युद्धों में पैदल सेना की गौरव यात्रा को दर्शाया गया है। संग्रहालय देखने के इच्छुक नागरिक ऑनलाइन टिकट बुक करा सकते हैं। उत्तर दक्षिण के सेतु के रूप में विख्यात दक्षिण भारत के सुप्रसिद्ध महाकवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती के अवसर पर खंडवा के एसएन महाविद्यालय में भारतीय भाषा दिवस मनाया गया। संस्था प्राचार्य डॉक्टर मुकेश जैन ने बताया कि नवीन शिक्षा 2020 में भारतीय भाषाओं को पर्याप्त प्रोत्साहन दिया गया है और सभी भारतीय दूसरी भाषाओं को सीखें और सम्मान कर सके, इस उद्देश्य से भारतीय भाषा दिवस मनाया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि अनुराग अवस्थी ने राष्ट्रीय एकता में भारतीय भाषाओं के महत्व के साथ अभिव्यक्ति की शक्ति पर विचार प्रस्तुत किए। कार्यक्रम का आयोजन स्नातकोत्तर परिषद हिंदी विभाग और राष्ट्रीय सेवा योजना के विद्यार्थियों ने मिलकर किया। कार्यक्रम में विद्यार्थियों का मार्गदर्शन करने के लिए स्नातकोत्तर परिषद हिंदी विभाग के प्रभारी डॉक्टर आशुतोष तिवारी ने भारतीय भाषाओं की वैज्ञानिकता पर प्रकाश डाला।
छतरपुर जिले के खजुराहो में चल रहा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कल संपन्न हो गया। समारोह के समापन अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा कि भारतीय संस्कृति देश की आजादी की गौरव गाथा और आंदोलन और आजादी के जननायकों के स्मरण से भावी पीढ़ी को अवगत कराना जरूरी है। उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश को फिल्म शूटिंग के लिए बेहतर राज्य का दर्जा मिला है। राज्यपाल ने सुझाव दिया कि देश के लिए जीवन को समर्पित करने वाले वीर सेनानियों की गाथा पर भी और अधिक फिल्में बनाई जाएं। गौरतलब है कि देश की आजादी के अमृत महोत्सव में आठवां फिल्म महोत्सव आजादी के सेनानियों को समर्पित किया गया था। समापन समारोह में फिल्म कलाकार पुनीत इस्सर को दारा सिंह सम्मान और अभिनेत्री सीमा बिस्वास को स्मिता पाटिल पुरस्कार, कवि वागीश सारस्वत को मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार प्रदान किया गया। इस अवसर पर फ्रांस की कलाकार मारियो वार्गो और जर्मनी की विल्मा भी उपस्थित थे। समारोह में उपस्थित खजुराहो सांसद वीडी शर्मा ने बताया कि खजुराहो में जी ट्वेंटी देशों के उच्चस्तरीय बैठकें तेईस से पच्चीस फरवरी तक आयोजित होंगी। धार जिला मुख्यालय के डीआरपी लाइन में जिला खेल और युवा कल्याण विभाग ने जिला स्तरीय मुख्यमंत्री कप का आयोजन किया, जिसमें जिले के तेरह विकासखंडों से अट्ठारह वर्ष से कम आयु वर्ग के बालक और बालिका वर्ग के एक हजार से अधिक खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। प्रतियोगिता में एथलेटिक्स, कबड्डी, खो खो, वॉलीबॉल, कुश्ती, फुटबॉल की स्पर्धाएं आयोजित की गई। इस अवसर पर पुलिस अधीक्षक ने खिलाड़ियों और पुलिस कर्मचारियों को मानव अधिकार दिवस की शपथ भी दिलाई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। डिंडौरी के में कल जिला कलेक्टर सहित नगर परिषद के अध्यक्ष, पार्षदों और पुलिस विभाग के नव आरक्षकों ने नर्मदा नदी में सफाई अभियान चलाया। बालाघाट में टसर सिल्क किसानों के लिए पांच दिवसीय क्षमता निर्माण का प्रशिक्षण संपन्न हुआ। शिवपुरी में नेहरू युवा केंद्र ने 2021-22 के लिए जिला स्तरीय श्रेष्ठ युवा मंडल का चयन करने के लिए आवेदन पत्र 15 दिसंबर तक बुलाए हैं। पन्ना में 16 से 22 दिसंबर तक राष्ट्रीय वॉलीबॉल टूर्नामेंट आयोजित किया जाएगा। केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्री भूपेन्द्र यादव श्योपुर के कूनो नेशनल पार्क पहुंचे और वहां शोधकर्ताओं, वैज्ञानिकों और वन अफसरों के साथ बैठक कर चीता प्रोजेक्ट की समीक्षा की। जिला रोजगार अधिकारी द्वारा बताया गया कि 16 दिसंबर को मंदसौर के रोजगार कार्यालय में रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। आगरमालवा जिला कलेक्टर ने कल जिले में स्थित लोक परिसंपत्तियों का निरीक्षण किया। शासकीय संभागीय आईटीआई इंदौर में तेरह दिसंबर को रोजगार भर्ती मेले का आयोजन किया जा रहा है। और मुंबई में दूसरे टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट में कल भारत ने सुपर ओवर के रोमांचक मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया को चार रन से हरा दिया। श्रृंखला का तीसरा मैच मुंबई में बुधवार को शाम सात बजे से खेला जाएगा। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री ने कहा, प्रदेश में जनजातीय समुदायों में समरसता बढ़ाएगा पेसा एक्ट। राजधानी में किया जनजातीय कौशल विकास केन्द्र का उद्घाटन। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 25 दिसंबर को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में नागरिकों से अपने विचार साझा करेंगे। खंडवा में मनाई गई महाकवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती और खजुराहो में संपन्न हुए अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सांसद वीडी शर्मा ने बताया खजुराहो में होगी तेईस से पच्चीस फरवरी तक जी ट्वेंटी देशों की बैठक। बुलेटिन में इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।